हेलो बच्चों, आप सभी का आपके चैनल पे हार्दिक स्वागत है। आज मैं प्रतिशत के क्वेश्चन पे आधारित एक क्वेश्चन लेकर आपके बीच उपस्थित हूं, जो इस प्रकार है। क्वेश्चन है, आठ घंटे दो दिन का कितना प्रतिशत होगा, ये पूछ रहा है। तो ऐसे प्रश्नों को लगाने के लिए सबसे पहले आप ऐसा करिए कि आठ घंटे कह रहा है तो आठ लिख लीजिए, बटे में दो दिन कह रहा है तो चूंकि एक दिन की जब हम बात करते हैं, एक दिन कितने दिन होते हैं, कितने घंटे होते हैं, चौबीस घंटे होते हैं। तो दो दिन में कितने घंटे होंगे, तो दो गुणे चौबीस हो जाएगा। तो यहाँ पे दो दिन की जगह पे हम यहाँ क्या लिखेंगे, दो गुणे चौबीस लिखेंगे, क्योंकि हल करने का नियम होता है कि दोनों का जो मात्रक होता है वो सेम होना चाहिए। घंटा है तो भी घंटा कर दिया जाए, तो दो दिन को घंटे में जब बदलेंगे तो दो से गुणा करेंगे। अब प्रतिशत में आंसर देना है तो सौ से गुणा कर लीजिए। अब इसको सॉल्व कर दीजिए। आई काटते हैं, दो से काटेंगे तो चार बार में कटेगा और चार से काटेंगे तो छः बार में कटेगा, माने सौ बटा के छः हो जाएगा। अब इसे और भी काट लीजिए, दो से काटेंगे तो तीन बार कटेगा और दो से सौ काटेंगे तो पचास बार कटेगा, माने पचास बटा के तीन आ गया। आंसर दशमलव देना चाहते हैं तो इस पचास को चलिए तीन से भाग दे दिया जाए, तो तीन से काटिए, तीन कम तीन, दो जीरो, फिर तीन से काटेंगे तो तीन छः अठारह, फिर आ जाएगा हमारा कितना, दो, दशमलव लगा देंगे तो जीरो बढ़ जाएगा, फिर तीन के पहाड़े में तीन छः अठारह हो जाएगा, फिर दो आया, दशमलव चूंकि लगा हुआ है तो जीरो बढ़ा सकते हैं। अब तीन के टेबल में फिर से जब करेंगे तो तीन छः अठारह हो जाएगा, दो फिर आएगा, ऐसा बार बार आता रहेगा। तो हमारा आंसर क्या होगा, सोलह दशमलव छः छः इस प्रश्न का सही आंसर होगा। तो आपको ये ध्यान देना होता है कि दोनों का मात्रक सेम होना चाहिए, एक ही होना चाहिए। घंटा है तो घंटे में, दिन है तो दिन में, तो घंटे को दिन बदलना आसान है क्योंकि इसमें आपको गुणा करना पड़ता है। आइए एक प्रश्न और लगाते हैं। अगला जो प्रश्न हमारा है, तीस मिनट एक दिन का कितना प्रतिशत है। ये मिनट में है और ये दिन में है, तो हमें यहाँ क्या करना चाहिए, तीस मिनट है तो तीस लिख लीजिए, और एक दिन कह रहा है तो एक दिन में कितने घंटे होते हैं, चौबीस घंटे, लेकिन ये मिनट में है और ये घंटा में है, तो इस मिनट जो घंटे में बदलेंगे इसका मतलब मिनट घंटे बदलने क्या करना पड़ेगा, साठ से गुणा करना होगा। तो एक दिन को जब बदलेंगे हम घंटे में तो चौबीस घंटे, और घंटे को जब मिनट बदलेंगे तो साठ से फिर गुणा करेंगे। तो नीचे एक दिन जगह क्या लिख सकते हैं हम लोग, चौबीस गुणे साठ लिख सकते हैं। प्रतिशत बदलने के लिए सौ से गुणा करना होगा। आई कैसे करते हैं, तीस के टेबल में साठ दो बार में आता है और दो के टेबल में ये पचास बार में आता है।
दो से काटे इसको बारह बार में, दो से काटेंगे पच्चीस बार में, तो पच्चीस बटा के बारह आ जाएगा। फिर से भाग कर सकते हैं, दस पर आंसर दे सकते हैं। पच्चीस को बारह से भाग करना है, बारह दूना चौबीस, एक, दस में लगाया जीरो बढ़ा, छोटा है, एक जीरो और लगाइए तो एक जीरो और बढ़ जाएगा। फिर बारह बटे छियानवे हो जाएगा, चार आएगा, जीरो अपने से बढ़ जाएगा। फिर हो जाएगा बारह तय छत्तीस आएगा, चार आएगा। इस प्रकार से हमेशा चार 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 आता रहेगा। तो हमारा आंसर क्या होगा, दो दशमलव जीरो आठ तीन इस प्रश्न का सही आंसर है। इसी प्रकार का क्वेश्चन पाने के लिए लगातार तैयारी मजबूत करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए और लोगों को शेयर भी कर दीजिए। ध्यान रखना इस तरह क्वेश्चन करने के लिए क्या नियम मैंने है कि आपको दोनों का यूनिट सेम रखना होता है, इसका ध्यान रखिए और आपका एक क्वेश्चन सेकंडों में आप लगा सकते हैं, कम समय में अच्छे से आंसर दे सकते हैं। फिर मुलाकात होगी, तब तक thank you and bye bye.